भोपाल से बड़ी खबर जहां IBC 24 से कंसाना ने चर्चक की, कॉंगरेस के लापतव धैक रगुरासी कंसाना ने IBC 24 से चर्चक की है उन्होंने कहा कि मैं भ्रमड़ गया हुआ था, मुझे किसी ने बंदक नहीं बनाया सरकार में किसी के पास मिलने कहीं समय नहीं, उपेक्षा से दुखी होकर अपना मुबाईल उन्होंने बंद कर दिया था बीका इंव भी कहा कि अभी फिलहाल मैं दिल्ली में हूं जो तीनादे सिंद्या के समर्थन में भी उन्होंने बयान दिया उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस समझ नहीं पा हिये कि किसकी वज़ा से सवर्कार बनी थी युवा नेत्रित युवा चेरे को प्रदेश की जनता ने चुना था कि अब दूद रहें कि अपको पता और बार बार बोल रहें थे कि निताओं के संपर्क में आप कि नहीं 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 कि अपनी तो कि अपनी काम से गया था तो क्या मुवाल बंद करने की जिए रही खाता अगर प्रमन पर गए ते आप मुवाल क्या है मुवाल बंद तो ऐसी रहते हैं कि बात करने का मिलने का जो लोग ते बीडिया चैनल के अपनी धंकी देते ते उनके काम होते ते लेजंड रहसे लोग हैं तो सीरे सत्य लोग हैं ते शेत्र में उनकी कोई सुन्वाई ही हैं क्या करा होगे जो जन्ता शेत्र में जन्ता इसन वह न्युक्त मुवाल बंद करना कोड़े वह कि ऐसे आरू बारबार लगारे सरकार में मन्सी कॉंडर कि ने था कि आपको बंदक बनाया गया यह निए भिद्ध क्यों प्राइब ने बंदक क्यों ता तो आपने सुना कि किस तरीके से कह रहे हैं कि सरकार में किसी पास मिलने का वक्त नहीं है उपेक्षा से दुखी हूँ और किसकी वज़ा से सरकार बनी दो तीन प्रहुक बातें जो उनके इस बाच्चित में साफ तोर पर समझ में आ रहा है तो मले रगुराज सिंग कंसाना से हमारे सेवगी ने चर्चा की आपिस 24 ने जब उसे चर्चा की तो अपना दुख उन्होंने बताया और कहा कि उपेक्षा से में दुखी हूँ साथ ही उन्होंने कहा कि ये लोग समझ नी पारे कि सरकार किसके ओजासे बनी थी इन सारे बातों के मायने क्या निकाने जाए बिल्कुल देखिया राउल बात करें तो यह निशित तोर पर एक बात जरूर सही कही कि कि कॉंग्रस के निता समझ नहीं पाए और जो पूरा गटना करम पिछले दिनों चला हुँ निशित तोर पर कहिना के इसी और सारा करता है कि समझ कर या तो ना समझी की गई या फिर साना के ब्यान से तो यही लगता है जब उनसे बाक्चित की गई कि पिछले 6 दिनों से आपका मोवाइल बंद की होता है उनका कहना था कि वो टूर पर गई हुए थे भरमण पर थे और अपनी स्विक्षा से उन्होंने मोवाइल बंद किया था क्योंकि सुनवाई नहीं हो साती सात उन्होंने ये भी का कि जो एक सिंधिया समर्थ तक मानी आते हैं लेहाज जो ट्रादे सिंधिया के समर्थन में उन्होंने ब्यान दिया कि एक साल पहले जब चुनाव का वक्तिता मंसवर के अंदर उस समय युवाचेरे को आगे किया गया था पर लेकिन कमलनात हैं जोद्रादि सिंदिया ये माना जा रहा है कि जोद्रादि सिंदिया के साथ उनकी मलाकात हो सकती है और उसके बाद में मकमंद्री कमलनात से मलाकात होगी और नाराजगी क्या उसके बाद उनकी दूर होती है ये देखना होगा पर लेकिन कुल मिलाकर दस विधायक जो कॉंग्रेस के लापता थे अब 9 विधायक जो है वो संपर्क में 8 विधायक भुपाल आकर मुखमिंद्री से मलाकात उन्हें ने किती रगराज सिंग कंसाना से IBC 24 ने बाचीत की और उन्होंने दिली में अपनी लोकेशन बताई और यह माना जा रहा है कि दि अर्देप शिंग डंग जिनके इस्तीपा जो है वो सोसल मीडिया पर वाइरल हुया था हाला कि एनपी प्रजापती ने इस्तेपी की खबरों को सिरे से खारिज किया था और यह माना जा रहा है कि मधिपरते सरकार के एक मंत्री उनके संपर्क में और जल्दी उनकी भुपा कर एक लिए बहुत बहुत शुक्रिया सुदेर